नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि एक्स्टाल्यूब आई ज्रॉप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. एक्स्टाल्यूब आई ज्रॉप को आँखों में कैसे डालना चाहिए और एक्स्टाल्यूब आई ज्रॉप की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं. और यह भी डिसकस करेंगे कि एक्स्टाल्यूब आई ज्रॉप को आँखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Extralube Eye Drop का उप्योग आखों में सुखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए Extralube Eye Drop का उप्योग किया जाता है, इसके अलावा आखों में कोई चोट लगने पर या आखों में कोई इंफेक्षन होने पर भी डॉक्टर एक्स्ट्राल्यूब आई जॉप को आखों में डालने की सला दे सकते हैं, क्योंकि एक्स्ट्राल्यूब आई जॉप आखों में जलन और खुजली होने से बचाव करती हैं, और आखों में नमी को बनाए रखती हैं. Extralube Eye Drop में Artificial आसू होते हैं, जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में infection को होने से रोकते हैं। आखों की लेसिक सर्जरी या Cataract Surgery होने के बाद भी डॉक्तर आखों में सुखापन और infection को रोकने के लिए Extralube Eye Drop को डालने की सला दे सकते हैं। आखों में सुखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ने या कंप्यूटर पर काम करने में परेशानी होना, आखों में या आखों के आसपास चिपचिपे म्युकस का जमाफ होना आधी लक्षण आखों में सूखापन होने पर हो सकते हैं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो एक्स्ट्राल्यूब आई ज्रॉप की वज़े से अभी तक कोई सीरियस साइड इफेक्ट्स नोटिस नहीं किये गए हैं। लेकिन एक्स्ट्राल्यूब आई जॉप को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है. यदि किसी व्यक्ति को Extralube Eye Drop को आखों में डालने के बाद आखों में जलद, खुजली और आखों में लालपन की समस्या ज्यादा होती है या लगातार बनी रहती है तो ऐसी स्थिती में आपको डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए क्योंकि आपका डॉक्तर Extralube Eye Drop को बंद करने की सलाह दे सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि Extralube Eye Drop को कित्मी बार आखों में डालना रेक्मेंडेड होता है ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर Extralube Eye Drop को दिन में तीन से लेकर चार बार आखों में डालने की सलाह देते हैं लेकिन Extralube Eye Drop की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Extralube Eye Drop को आखों में डालने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की Extralube Eye Drop को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Extralube Eye Drop को आखों में डालने के बाद Extralube Eye Drop के ढखकन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए और Extralube Eye Drop की बोतल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं चुना चाहिए बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी Extralube Eye Drop का उप्योग करना सुरक्षित है इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Extralube Eye Drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Extralube Eye Drop से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं